दोस्तों, सांप की मौसी जिसको अंग्रेजी के अंदर स्किंक के नाम से जाना जाता है, दिखने में ये जीव एक तरह से सांप की तरह ही होता है, लेकिन इसकी बनावट सांप से अलग होती है। ये पहले तौर पर सांप के जितना बड़ा नहीं होता है। इसके अलावा आपको बता दें कि यह सांप की तरह बिना पैरों वाला नहीं होता है। इसके पास आगे के दो पैर होते हैं। स्किंक छिपकलियां हैं जो स्किंकिडे परिवार से संबंधित हैं, जो इंफ्राऑर्डर सिंकोमोफा में एक परिवार है। सौ अलग अलग टेक्सोनॉमिक जेनेरा में 1500 से अधिक वर्णित प्रजातियों के साथ है। दिखने में यह पूरी तरह से सांप के जैसी ही रंग की होती हैं और आमतौर पर काला भूरा रंग इनका होता है और इनकी चमड़ी काफ़ी अधिक नर्म होती है। यह अक्सर आपको नम मिट्टी के अंदर देखने को मिलती हैं। यह आपको यूं ही कहीं पर घूमती हुई नहीं मिल जाएंगी, वरन छुपी हुई रहती हैं और काफ़ी कम ही नजर आती हैं। अब आइए जानते हैं सांप की मौसी का घर में आना शुभ या अशुभ। यदि आपके घर के अंदर सांप की मौसी आती है तो यह अशुभ नहीं होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। कारण ये है कि सांप की मौसी काटती नहीं है और यह जहरीली भी नहीं होती है। यदि आपके घर के अंदर सांप की मौसी दिखाई देती है तो आपको चाहिए कि आप उसे भगा दें, यही आपके लिए सही होगा। कारण ये है कि उसकी वजह से आप डर सकते हैं और घर के अंदर जो दूसरे लोग रहते हैं वे भी डर जाते हैं, तो सांप की मौसी को आपको भगा देना ही सही होगा। सांप की मौसी की उत्पत्ति कैसे हुई? दोस्तों, आपको बता दें कि सांप की मौसी कोई नई प्रजाति नहीं है, यह इंसानों से पहले की प्रजाति है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। स्किंक जैसी छिपकली पहली बार जीवाश्म रिकॉर्ड में लगभग 140 मिलियन वर्ष पहले दिखाई देती हैं। शुरुआती क्रेटेशियस के दौरान ज़्यादातर जबड़े की हड्डियों के रूप में दिखाई देती हैं जो बहुत स्किंक जैसी दिखाई देती हैं। निश्चित स्किंक जीवाश्म बाद में मियोसीन काल के दौरान दिखाई देते हैं। सांप की मौसी का व्यवहार। यदि हम सांप की मौसी के व्यवहार के बारे में बात करें तो आपको बता दें कि यह बिल को खोदने में काफ़ी अधिक माहिर होती हैं और इसका शिकार करना काफ़ी अधिक कठिन होता है, क्योंकि यह अपना अधिकतर समय जमीन के अंदर ही बिताती है। वे हवा को सूंघने और अपने शिकार को ट्रैक करने के लिए भी अपनी जीभ का उपयोग करते हैं। जब वे अपने शिकार का सामना करते हैं तो उसका पीछा पूरी तरह से करते हैं और उसको पकड़ने के बाद सीधा ही निगल लेते हैं। सांप की मौसी क्या खाती है? जिस प्रकार से सांप मांसाहारी होते हैं उसकी प्रकार से सांप की मौसी भी मांस खाने वाली होती है। यह आमतौर पर बड़े जीवों का शिकार नहीं कर सकती है, लेकिन छोटे जीवों का आसानी से शिकार कर सकती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए।
विशिष्ट शिकार में मक्खियाँ, झींगुर, टिड्डे, भरिंग और कैटरपिलर शामिल हैं। विभिन्न प्रजातियाँ केचुए, मिलीपेड, सेंटीपीड, घोंघे, स्लग, आइसोपॉड, वुडलाइस आदि का शिकार यह कर सकते हैं। घोंसला बनाना। ये जमीन के नीचे घोंसला बनाती हैं। तलघर के अंदर यह घोंसला बना सकती हैं। यदि आपको कहीं पर दो सांप की मौसी दिखाई देती हैं तो उसके बाद आपको ये समझना चाहिए कि आसपास सांप की मौसी का घोंसला हो सकता है और वहां पर वे अंडे देती हैं, जिसके अंदर से बच्चे निकलते हैं और उनकी संख्या जल्दी ही तीस तक जा सकती हैं।